भूपेश बघेल हीरो होंगे जो मेरा विरोध किए तो वो भी मेरे से काम करा के ले जाते हैं, एक एक पैसा वसूलेंगे।
जी।
भारतीय जनता पार्टी दो मुहा बात, दो मुहा सांप के जैसे बात करती है।
हम्म।
हीरो बोले कोई हीरोइन बोले तो अंदर से तो आदमी खुश होता है।
ट्राइबल्स की हक की लड़ाई लड़ने के लिए कई आंदोलन से जुड़ने से लेकर ये बोलना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि हमारे साथ जो आज जुड़ रहे हैं वो छत्तीसगढ़ पॉलिटिक्स के और ट्राइबल के सबसे चहीते लीडर हैं, क्योंकि इसका एक बहुत बड़ा प्रमाण है चार बार उनका विधायक चुनकर बनकर आना। और इस बार वो कैबिनेट मंत्री भी हैं, कल्चरल मिनिस्टर हैं, फूड मिनिस्टर हैं। अगर आप तक अब अभी तक अगर आपने गेस नहीं किया है तो मैं बात कर रही हूं अमरजीत भगत की। आज वो हमारे साथ chhattisgarh tak पर जुड़ रहे हैं। नमस्कार सर और जय जोहार, आपका स्वागत है chhattisgarh tak पर।
जी नमस्कार,
और चार दिन पहले ही आपका जन्मदिन गया, तो इसलिए आपको जन्मदिन की भी बधाइयां देते हैं आज तक के पूरे टीम की तरफ से।
बहुत धन्यवाद।
सबसे पहला आपसे सवाल यही रहेगा कि अभी रिसेंटली आपने अपनी मूछों पर कांग्रेस की हार जीत का दाव लगाया है, तो इसलिए इसी पर मैं आपको पहला सवाल लूंगी, जिससे आपकी शर्त लगी थी। रामविचार नेताम जी ने रिसेंटली एक जो आंदोलन हुआ था बीजेपी की तरफ से, उस आंदोलन के स्टेज से ये कहा था कि अगर कांग्रेस वापस सत्ता में आती है तो नंद कुमार साय, जो उस समय बीजेपी के एक बड़े लीडर रहे थे, वो अपनी बाल कटवा लेंगे। और ये आपने अपने बाल से लेकर आपने मूछों तक की लड़ाई लेकर आई और आपने कहा कि अगर कांग्रेस आती है और अगर कांग्रेस आई तो मेरी मूछें बरकरार रहेंगी, लेकिन अगर बीजेपी आई तो मैं अपनी मूछें मुंडवा दूंगा। जिससे आपकी शर्त लगी वो खुद आज कांग्रेस का बहुत बड़ा ट्राइबल चेहरा हो गए हैं। आप क्या कहना चाहेंगे अब ये शर्त जो है किस आ, क्या आज आज भी आप अपने मूछों पर ये जो लड़ाई है लड़ेंगे कांग्रेस?
देखिए, कांग्रेस पार्टी हमेशा आदिवासियों का, अनुसूचित जाति का, पिछड़ों का, अल्पसंख्यक का, जो दलित वर्ग है उनका हमेशा ख्याल रखा है। और जो काम जब करती है तो अपने आइडियोलॉजी में इन सभी वर्गों को साथ रखती है, सबका विकास के लिए योजना बनाती है। और इस देश की आज़ादी से लेकर के अभी तक का सफ़र में जो ट्राइबल्स को आगे बढ़ाने का काम, उनको रिजर्वेशन देने का काम, नौकरी में, स्कूल में प्रवेश दिलाने का काम, उनका हायर एजुकेशन में, प्रमोशन में, सभी में कांग्रेस का हाथ रहा है। आज अगर आदिवासी आपको कहीं दिख रहे हैं प्लेटफार्म में, तो ये समझिए कि ये कांग्रेस की देन है। मैंने जो मूछ में दांव वाली जो बात कही थी, लोगों ने कांग्रेस को कम आंकने का एक दुस्साहस किया था।
जी।
जिस कांग्रेस ने देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ी, जिस कांग्रेस ने आदिवासियों को रिजर्वेशन दे करके आगे बढ़ाया, आज भी उनका चाहे एजुकेशन में हो, चाहे नौकरी में हो, प्रमोशन में, सभी में वही उनको आगे बढ़ा रही है, ज़मीन का अधिकार उन्होंने दिया है। ये तमाम चीज़ को देख करके मुझे आ, लगता है कि जो किया है वो कांग्रेस ने ही किया है और जिस कमतर आग रहे थे कांग्रेस को, उनके लिए एक हमारे तरफ से उनको एक जवाब था कि अगर इतना करने के बाद कांग्रेस सत्ता में वापस नहीं आती है तो हम अपना मूछ मुड़वा देंगे। तो उनको जवाब था और आज भी मेरा उस पर जो दावा है वो बरकरार है कि पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा अगर किसानों को धान का दाम मिलता है तो छत्तीसगढ़ में मिलता है। हम यूनिवर्सल पीडीएस सिस्टम लगाए हैं, यहाँ लागू किए हैं।
जी।
पूरे हिंदुस्तान में जो सेंट्रल नॉर्म्स है वो पाँच किलो प्रति व्यक्ति चावल देने का है।
जी।
चावल या गेहूं जो जो भी देते हैं, हमारे प्रदेश में चावल देते हैं, लेकिन हम यहाँ पर जस्ट डबल देते हैं कि एक व्यक्ति को दस किलो, दो व्यक्ति को बीस किलो, तीन को पैंतीस और एक्स्ट्रा जो जुड़ते हैं उनको सात। मतलब इस प्रकार से सबसे बेस्ट जो योजना और हमारे यहाँ लोगों के लिए संचालित किए जा रहे हैं। तो आज लोगों के पास खाने की दिक्कत नहीं है।
जी।
आज लोगों का आमदनी को बढ़ाने के लिए हमने पूरे राज्य की पहचान जहां कृषि से है, इनकी संख्या पचासी प्रतिशत से भी ऊपर है, उनके लिए हम योजना बना करके उनका कर्ज माफ़ी, उनका धान खरीदी, पूरा पूरे देश में एमएसपी 2040, लेकिन हम दे रहे हैं 2640। तो कहीं ना कहीं लोगों को हम आर्थिक रूप से मजबूती दे रहे हैं।
जी।
और ऐसे समय में जब पूरे देश में एक तरह से हताशा छाया हुआ है, जो केंद्र में बैठी हुई सरकार माननीय नरेंद्र मोदी जी, जिनके ऊपर देश ने विश्वास व्यक्त किया था उनके बातों में आकर के कि हम अच्छे दिन लाएंगे, सौ दिन में हम महंगाई कम करेंगे, हर वर्ष दो दो करोड़ युवाओं को नौकरी देंगे।
हम्म।
और राष्ट्रीयता के लिए उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान अगर एक सर काटेगा तो हम दस सर काट के ला, काट के लाएंगे।
जी।
इन तमाम बात जो है खोखला साबित हुए है।
जी।
आज ना तो अच्छे दिन आए, ना तो महंगाई कम हुई। कांग्रेस की सरकार जब यूपीए की सरकार केंद्र में थी तो डीजल और पेट्रोल के दाम पचास साठ रुपये आसपास थे, आज उसकी सौ पार कर गए हैं।
दो सौ दो हज़ार युवा दो, दो करोड़ युवाओं को हर साल नौकरी देने की बात कही थी, उसका अता पता नहीं है।
जी।
और आप देख लीजिए कि जो जो वादा किए थे उसमें वो कहीं पर भी खरा नहीं उतरे। आ, उन्होंने पाकिस्तान के लिए कहा था एक सर के बदले दस सर काट के लाएंगे, कहीं आता पता नहीं चलता है। चाइना भारत के अंदर घुस करके कई किलोमीटर कई गांव बसा दिए और हमारे प्रधानमंत्री महोदय को दिखता नहीं है।
जी।
इनको तो दिखता है कि आपस में इस कैसे लोगों को लड़ा के, कैसे भिड़ा के आ, हम सत्ता में आए। सत्ता में आने के लिए हम अपना आइडियोलॉजी लोगों के सामने रखते हैं, लोग उसी के आधार पर वोटिंग करते हैं।
जी।
लेकिन एक बार आने के बाद आप उसको छोड़ करके दूसरे मुद्दे पे आप चले जाते हैं। जो बात आपने कही थी उसको आप बीच में ही छोड़ दिया। आज जिस जिन संस्थाओं को इंदिरा जी ने राष्ट्रीयकरण किया था, तो बैंक हो गए, एलआईसी हो गए, बाकी और भी संस्था, वो सबको आप निजीकरण को धड़ाधड़ दे रहे हैं। तो आज रोजगार कहाँ से सृजित होंगे? रेलवे सबसे बड़े, हम सोचते हैं कि अपने हिंदुस्तान में रोजगार देने के लिए और आर्थिक जगत में भी सबसे अगर प्रभावशाली कोई सेक्टर है तो रेलवे है।
जी।
उस रेलवे के बजट को देखने के लिए सब काम छोड़ करके लोग रेलवे बजट जब बजट पेश होते देखते हैं, आता पता नहीं है कहाँ वो क्लास थ्री और फोर और इस क्लास की भर्ती अभी बंद है। आप ऐसे दोनों हाथ से निजी निजीकरण कर रहे हैं कि जैसे कि कोई आप रेवड़ी बांट रहे हो, लेकिन इस देश का क्या होगा?
सर, बीजेपी का ये कहना है, इसी से एक सवाल था कि बीजेपी का ये कहना है कि कांग्रेस अभी तक इतने सालों तक, डेकेड्स तक पावर में रही, लेकिन कभी कोई ट्राइबल प्रेसिडेंट नहीं बनी और बीजेपी ने आने के बाद एक ट्राइबल प्रेसिडेंट बनाई। तो कहीं ना कहीं आप भी इस चीज से सहमत होंगे कि बीजेपी ने आदिवासियों को आगे तो जरूर किया है, एक रिप्रेजेंटेशन जो गायब था एक सेंट्रल प्लेटफॉर्म से, वो चीज दिया है।
देखिए, इसके लिए तो हम उनको बधाई देते हैं कि आपने महामहिम मुर्मू जी को राष्ट्रपति बनाया।
जी। जी।
आ, इसके पहले महामहिम पूर्व राष्ट्रपति कोविंद जी को बनाया।
जी।
हम आपको साधुवाद देते हैं, बधाई देते हैं, लेकिन आपसे पूछते हैं कि बनाने के बाद उनके साथ क्या सलूक किया आपने?
जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
किसी को आप बैठा करके और उसका बेइज्जती करने का जो काम करते हैं वो काम आपने किया है।
हम्म, हम्म।
तो ये तो और भी बड़ा मतलब आपत्तिजनक बात है कि जिसको पद में बैठा करके उसको जलील करने जैसे कि देखो हम कैसे बैठाते हैं और कैसे बेइज्जती करते हैं। कोविड जी का जी बेइज्जती उन्होंने किया, मुर्मू जी का भी बेइज्जती किया। पूरा देश मांग कर रहा था कि पार्लियामेंट का नए भवन का आप लोकार्पण कर रहे हैं, उद्घाटन कर रहे हैं, तो कम से कम सर्वोच्च पद पे बैठे राष्ट्रपति जी से करवाइए ताकि बाकी लोग सबको अच्छा लगे और गरिमापूर्ण ढंग से इसका वो समारोह हो।
जी।
लेकिन आपने किसी की बात मानी क्या? आखिर ये डिटेक्टरशिप कब तक? इस देश को बनाने में कई साल लग गए और बहुत लोगों ने अपनी कुर्बानी दी है, शहादत दी है। कई ने अपना पुत्र खोया है, कई ने पति खोया है, कई ने पिता खोया है। और उनके साथ ये जो आप सुलूक कर रहे हैं ना, पक्षपात कर रहे हैं ना, इस देश की एकता के लिए अच्छी नहीं है। आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप संविधान की दुहाई देते हैं, बाद में संविधान की भी आपने खिल्ली उड़ाया।
जी।
ज़रूरत पड़ती है तो आप गांधी जी के आ, उस मठ में भी जाते हैं, उनके मूर्ति के पास जा कर के आप हाथ भी जोड़ते हैं, वहाँ श्रद्धांजलि भी वो करते हैं, गांधी जी के सहारा लेते हैं। और जैसे काम निकल जाता है तो आप गोडसे जी के भी मूर्ति बनवाने की आपकी पार्टी बात करती है और गोडसे जी के भी तारीफ़ करने लगती है। तो ये ठीक नहीं है इस देश के लिए।
सर, ऑन एंड ऑल इस बात पे अगर वापस आए तो आप ये कह रहे हैं कि अगर बीजेपी आई तो हम आपको बिना मूछ के भी देख सकते हैं।
बिल्कुल, देखिए हमने जो कह दिया है वो कह दिया है।
जी, जबान दे दी तो दे जी।
बिल्कुल, आज आज भी मैं बोल रहा हूँ कि इस प्रदेश में सर्वाधिक आदिवासी वर्ग के लोग हैं, जिनकी संख्या आ, हम प्रतिशत के हिसाब से देखें तो बत्तीस प्रतिशत, अनुसूचित जाति तेरह प्रतिशत,
जी। जी, जी। जी। जी।
अन्य पिछड़ा वर्ग सत्ताईस प्रतिशत और आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग ई डब्ल्यू एस जिसको बोलते हैं वो चार प्रतिशत। इनके आरक्षण विधानसभा में पारित किए गए।
जी।
पक्ष विपक्ष सब रहा। जब तक पारित नहीं हुआ था तब तक खूब इन लोगों ने घड़ियाली आंसू बहाया विपक्ष ने, लेकिन हम जो ट्राइबल्स के जितने लीडर्स थे सब माननीय मुख्यमंत्री से कहा कि विपक्ष इसमें ज़्यादा एग्रेसिव और मुखर दिख रहा है, इसका जवाब यही है कि विशेष सत्र बुला करके इसको पारित करा दिया जाए।
जी। जी। जी, जी।
और मैं तो मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल जी को बहुत बधाई देता हूं कि उन्होंने सहर्ष स्वीकार किया और विशेष सत्र बुला करके आरक्षण बिल आदिवासियों का बत्तीस प्रतिशत, एससी का तेरह प्रतिशत और अन्य पिछड़ा वर्ग का सत्ताईस प्रतिशत और चार प्रतिशत ई डब्ल्यू एस इसको पारित कराया।
जी। सर मेरा अगला सवाल भी यही था।
मैं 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 बस उसी में आ रहा हूँ।
जी।
जिस दिन से पारित हुआ, पता नहीं विपक्ष के साथियों को क्यों सांप सूंघ गया है।
जी।
ना आरक्षण की बात करते हैं, ना राज्यपाल जी से कभी आग्रह करते हैं, ना कभी ये रैली निकालते हैं, ना कभी ये बैठक करते हैं, ना कभी मंत्री विधायकों को पहले ज्ञापन दे रहे थे, घेराव कर रहे तो करते हैं।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
क्या हो गया इनको? तो ये जो ये आदिवासी S T S C O B C के साथ ये जो पर्सनालिटी कर रहे हैं ना, पक्षपात कर रहे हैं ना, इसको पूरा प्रदेश देख रहा है और इनको ये भारी पड़ने वाला है।
जी, जी। जी, जी।
इसलिए मैंने मूछे पर दांव दिखा लगाया है कि आदिवासी और खास करके स्वाभिमानी होते हैं, एहसास करते हैं, बोलते नहीं हैं।
जी। जी।
और आपने उनके साथ पक्षपात किया, क्या किया है? भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष, तत्कालीन अध्यक्ष हुआ करते थे विष्णुदेव साय जी, जो आदिवासी वर्ग से, कंवर समाज से आते थे।
हम्म, हम्म। हम्म।
आपने उसको उस दिन हटाया जिस दिन आदिवासियों का सबसे बड़ा त्यौहार होता है विश्व आदिवासी दिवस, पूरे देश और दुनिया के आदिवासी उसको सेलिब्रेट करते हैं।
हम्म, हम्म।
उस दिन आपने उसको बेइज्जत बेइज्जत करके हटाया है।
जी।
हटाना रहता तो आगे पीछे हटा लेते, लेकिन जिस दिन जिसके यहाँ मांगलिक कार्य हो, कोई आयोजन हो, कुछ सेलिब्रेशन हो, उस दिन आप उनके यहाँ सब खुशी में आपने भंग डालने का काम किया, लोगों को दुखी करने का काम किया, आदिवासियों का दिल दुखाया है। क्यों आपने हटाया उस दिन विष्णुदेव साय जी को, जिस दिन आदिवासियों का उत्सव था? तो ये सब सब देख रहे हैं। आदिवासी वर्ग बोलता नहीं है, एक टाइम भूखा रहेगा, कुछ नहीं कहेगा, लेकिन महसूस करता है।
जी बिल्कुल। मेरा जैसे कि मैंने कहा रिजर्वेशन का मुद्दा आपने खुद सामने किया कि कैसे रिजर्वेशन को लेकर कांग्रेस लगातार लड़ाई लड़ते हुए आई है और कांग्रेस ने दिसंबर में विधानसभा सत्र किया और रिजर्वेशन के बिल को, तीन बिल थे, उन्हें वापस लाया।
उन्हें लाने के साथ साथ 76 परसेंट तक की कैपिंग भी कर दी, जो आज तक छत्तीसगढ़ के इतिहास में मुझे नहीं लगता कभी हुआ होगा। लेकिन छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट ने 50 परसेंट की कैपिंग रखी थी सर। इसमें ये जो मुद्दा है अपने आप में बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया और ऑपोजिशन भी इस लड़ाई में कूद पड़ा। बाद में यही हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 58 परसेंट की जो पुरानी कैपिंग थी उसी के अनुसार आगे किया जाए। तो कांग्रेस की अब आगे की रणनीति कैसी रहेगी, क्योंकि रिजर्वेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा ट्राइबल बेल्ट में और आप ट्राइबल के सबसे कद्दावर और चहीते लीडर हैं। इस रिजर्वेशन के मुद्दे को लेकर आप सबसे आगे खड़े मिले हैं लोगों को और लोगों ने अपनी आंखों से ये चीज देखी है। अब रिजर्वेशन को लेकर कांग्रेस की लड़ाई कैसे आगे बढ़ेगी, सबके मन में ये सवाल है।
रिजर्वेशन की लड़ाई सामाजिक न्याय की बात है और जिसकी जितनी भागीदारी उसकी उतनी, जितनी जिसकी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी।
जी। जी।
तो जिसके अनुपात के, जनसंख्या के अनुपात के अनुसार इसको लाया गया है और विधानसभा में पारित कराया गया।
हम्म।
आगे भी हम उनके साथ हैं और तय ये करना है कि सामने वाले पार्टी को वो किन के साथ हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
हमने तो तय कर दिया विधानसभा में बिल ला करके और पारित करा करके।
जी।
और आदिवासी वर्ग तो माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी का शुक्रगुजार है, उनके आभारी है कि उन्होंने हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जा करके उस आरक्षण को, आदिवासियों का बत्तीस प्रतिशत आरक्षण को बहाल करा के लाया है।
जी। जी।
जितना तारीफ करें उतना कम है।
जी।
आ, लेकिन बाकी बाकी लोगों का क्या, बाकी लोग क्या कर रहे हैं?
हम्म हम्म हम्म।
हमने तो अपना ले आया मान लीजिए हम, लेकिन बाकी लोगों का जब तक राज्यपाल दस्तखत नहीं करेंगे, राज्यपाल किनके हैं?
जी। जी।
राज्यपाल केंद्र के अधीन है।
जी।
महामहिम राज्यपाल जी को दस्तखत करने से कौन रोक रहा है?
जी।
ये बात भी समझना है।
जी।
हम आप राजनीति में केवल सत्ता प्राप्ति के लिए आएंगे ये उचित नहीं।
हम्म हम्म।
आपकी सामाजिक प्रतिबद्धता क्या है? आप समाज के लिए क्या कर रहे हैं?
जी।
जब किसानों के ऊपर आफत आई, धान खरीदी के को लेकर के, बारदाना को लेकर के, आप कहीं दिखे नहीं। आदिवासियों का आरक्षण, बाकी एससी का आरक्षण, ओबीसी का आरक्षण, इसमें कहीं आप दिख नहीं रहे। आपकी भूमिका एकदम इसमें विलन के रूप में दिख रहा है।
जी।
और विलन कभी आ, किसी में विनर नहीं होता है, विलन हमेशा डिफीट खाता है।
जी।
आप फिल्म देखते होंगे तो उसमें जो हीरो रहता है वो विनर होता है और जो विलन रहता है वो डिफीट खाता है।
जी जी। जी।
तो इसमें भी भूपेश बघेल हीरो होंगे और बाकी सब डिफीट खाएंगे।
जी। बिल्कुल सर। सर, कमीशन की एक रिपोर्ट आई थी कि 42% ओबीसी पॉपुलेशन है और 3.98% के आसपास ईडब्ल्यूएस है। आप लोगों ने कमीशन से एक क्वांटिफाइबल एक डेटा मंगवाया था और ये वापस आया था ये रिजल्ट, लेकिन कहीं ना कहीं 76% सर अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी कहता है हाई कोर्ट। तो इसका जो दावपेच जो बिगड़ रहे हैं, सिग्नेचर तो गवर्नर की तरफ से आना है जैसा कि आपने कहा, और वो कहीं ना कहीं अटक रहा है वो पूरा मुद्दा, लेकिन ट्राइबल कम्युनिटी आज भी इससे आहत है, सोल्यूशन इसका अभी भी नजर नहीं आ रहा है।
मतलब कोई हम पहला राज्य हैं ऐसी बात नहीं है।
जी। जी।
जो अप टू 50% रिजर्वेशन को जिसने आ, अगर क्रॉस किया है तो कई राज्य हैं जिन्होंने उस जो 50% रिजर्वेशन को कैप किया हुआ तो उसको क्रॉस किया है।
हम्म। हम्म, हम्म।
क्रॉस करने के पीछे उन्होंने कहा है, जो लॉजिक दिया है कि आपके पास आधार क्या है और आधार अगर आपके जनसंख्या या क्वांटिफाइड क्वांटिफाइबल डाटा है तो उसको आधार बनाकर उन्होंने तो आधार पूछा है कि आपके पास अगर आप उस जो लेवल है 50% का, उसको अगर आप क्रॉस कर रहे हैं तो आपके पास पुख्ता उसका एक आधार होना चाहिए।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
आधार हमने पेश किया है, दूसरे राज्य जिस चीज़ को अडॉप्ट किया है उसी को हम भी कर रहे हैं।
हम्म।
तो इसमें तो कहीं कोई, आप अगर घर से निकले नहीं हैं और आप रास्ते में क्या हो जाएगा उसका पहले से आपने आकलन लगा लिया। वही भारतीय जनता पार्टी जो पिछले जो पूर्व राज्यपाल थी उन्होंने वही बात कह रही थी कि आप 58% में जब कोर्ट ने आपत्ति कर दिया तो आगे क्या होगा, तो आप शंका का तो कोई समाधान नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और आज हमारा थर्टी टू परसेंट बत्तीस परसेंट आरक्षण आखिर सुप्रीम कोर्ट ने बहाल किया ना।
जी।
तो ये भारतीय जनता पार्टी के साथियों से पूछना चाहता हूँ, आपकी भूमिका क्या है, समाज के प्रति आपका प्रतिबद्धता क्या है?
हम्म, हम्म।
अगर आप ट्राइबल की बात करें, एससी की बात करें, ओबीसी की बात करें, ये तीनों के लिए आपका क्या योगदान है?
हम्म। जी।
मैं तो बोलता हूँ कि मेरी पार्टी इस देश की लड़ाई लड़ी, आज़ादी की लड़ाई लड़ी। मेरी पार्टी गांधी जी के नेतृत्व में देश को आज़ाद कराया और बाबा साहब अंबेडकर ने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया उसमें आदिवासियों को आरक्षण देने का काम शिक्षा में, नौकरी में और प्रमोशन में कांग्रेस ने किया।
जी। जी।
आप क्या किए हैं, आप अपना योगदान बता दीजिए ताकि हम भी आ, संतुष्ट हो जाएं कि आपने समाज के लिए कुछ किया है।
जी।
आपने केवल इतना ही किया है मेरे जानकारी के अनुसार कि आपने कोविड जी को राष्ट्रपति बनाया, आपने
मुर्मू जी को।
मुर्मू जी को राष्ट्रपति बनाया और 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 आपने विष्णुदेव साय को बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया और बनाने के बाद सबका बेइज्जती किया है।
जी। जी। जी।
और ये बेइज्जती करने वालों का हसर क्या होगा वो आने वाला समय बताएगा।
बिल्कुल, ये सवाल हम आपके तरफ से बीजेपी के सामने जरूर रखेंगे। और अभी एक लाइटर नोट में जाते हैं भगत जी, आपने अपने राजनीति की शुरुआत, जैसे कि मैंने अपने इंट्रोडक्शन में कहा, ट्राइबल्स के हक की लड़ाई के साथ किया और चार बार 2003 हो, 2008 हो, 2013 हो और 2018, चार बार भारी मतों से जीतना और फिर सीतापुर से, जहां से आप अपने, आपने अपना ग्रेजुएशन किया था, वहां से आप चुन के, अ, लोगों की पसंद बनकर आए। राजनीति में आपको इतने साल बीत चुके हैं, राजनीति में आने के बाद आपको ऐसा लगता है कि राजनीति आपकी उम्मीदों पर खरी उतरी, और कौन सी ऐसी चीज है जो आपको अभी डिसअपॉइंटिंग लगती है राजनीति के बारे में, लेकिन कौन सी सबसे अच्छी बात भी लगती है?
देखिए क्या है कि आ, कर्म ही पूजा है और जो अगर अपने आ, काम को ईमानदारी से करेगा, वर्क is workshop, तो अगर आप अपने कर्म को पूजा के, के हिसाब से आप देखेंगे कि तो उसमें ज़रूर आपको सम्मान मिलेगा, अवसर मिलेगा, उसका प्रतिसाद मिलेगा।
जी। हम्म, हम्म। जी।
और अगर इसके विपरीत अगर आप जो है अपने जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके साथ अगर आप छल करेंगे, उसमें कहीं पर आप आप कोताही बरतेंगे तो निश्चित रूप से उसका नुकसान होता है।
हम्म, हम्म।
तो ये तो हमारा हॉबी है शुरू से ही कि सुबह उठने से लेकर के और रात तक सोने तक जितना भी काम हमारे पास आता है, हम लोगों को जितना बन पड़े हम मदद करते हैं।
जी।
और यहाँ तक कई बार होता है कि जो मेरे खिलाफ चुनाव लड़े रहते हैं, जो मेरा विरोध किए रहते हैं, वो भी मेरे से काम करा के ले जाते हैं।
जी, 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 जी। सर वो चीज़ तो हम अभी महसूस कर रहे हैं क्योंकि अभी हमारे पास टाइम को लेकर काफी ज्यादा खींचातानी है, क्योंकि सर ने काफी सख्त हिदायत दी हुई है और इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि जल्दी हम इंटरव्यू रैप अप करें, क्योंकि बाहर उन, उनसे मिलने के लिए लोग मौजूद हैं और वो बिल्कुल इस चीज में पीछे नहीं हटना चाहते, उनके टाइम में वो कमी नहीं करना चाहते। कुछ मेरे कुछ सवाल और बाकी हैं। पीडीएस का घोटाले के बारे में बात हुई, क्योंकि आप फूड मिनिस्टर हैं और इस बार का जो विधानसभा सत्र रहा वो काफी हंगामेदार रहा, तो भारतीय जनता पार्टी ने पीडीएस घोटाले का एक मामला उठाया, आपने स्वीकारा और आपने कहा कि हाँ जांच होगी। 600 करोड़ का ये घोटाले की बात कर रही है भारतीय जनता पार्टी, ये घोटाला किस तरीके से उन्होंने उठाया है, तो एविडेंस है उनके पास, आपने भी स्वीकारा है, इस पे आगे क्या कार्रवाई हो चुकी है और क्या आने, आने वाले समय में लोगों को देखने को मिलेगी कार्रवाई के रूप में?
मैं आपकी बात की, आपकी बात का जवाब तो मैं बाद में दूंगा।
जी।
सबसे पहले नसीहत उनके लिए जिसके माथे में छत्तीस हजार करोड़ का आरोप है, उसको बोलने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है, नंबर एक।
हाँ। जी जी जी। हम्म हम्म।
और नंबर दो, जब विधानसभा में बात आई तो हमने एक्सेप्ट किया कि हमने चावल लोगों को दिया है और लोगों को डिस्ट्रीब्यूशन के लिए दिया है।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
जो भी हमारे सेल्समैन डिस्ट्रीब्यूटर है, कोविड का पीरियड था, उस समय हमने डेटा और रजिस्टर में संधारण उस पर ध्यान न दे करके हमने जहाँ से भी रिक्वायरमेंट आया, रिक्विजिशन आया, हमने वहाँ पर देने के लिए एक लिबरल एक निर्देश जारी किया माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश अनुसार।
जी। जी।
जिसके पास कार्ड थे उनको भी हमने दिया, जिसके पास कार्ड नहीं थे उनको भी दिया, जो राहगीर थे उनको भी दिया, जो दूसरे प्रदेश से आए थे उनको भी दिया।
जी। जी।
यहाँ के मजदूर अगर आ, किसी दूसरे गांव में फंसे वहाँ से लेना चाह रहा है तो वहाँ भी उनको चावल मिला।
जी।
तो एक पीडीएस से के अलावा दूसरे पीडीएस में कोर पीडीएस भी हमने यहाँ पर लागू किया, वो किसी भी पीडीएस से अपना चावल ले सकते।
जी।
इस इसमें तुरंत डेटा जो है करेक्ट नहीं हो सकता, उसमें टाइम लगता है।
हम्म हम्म हम्म।
और इसमें डेटा तीन प्रकार से अपलोड हो रहे थे, एक मैनुअल, दूसरा टेबलेट में और तीसरा ए पोस्ट मशीन में।
जी। जी।
तो पहले जब हमने रेंडम इसका सत्यापन किया, जब सेंट्रल ने हमसे डेटा मांगा तो हमने सत्यापन किया।
जी। हम्म।
सत्यापन में देखा कि जितना डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हमने दिया था उतना डिस्ट्रीब्यूशन का डेटा दिख नहीं रहा है, तो हमने सबके ऊपर जो है उसको रिकवरी निकाल दिया।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
सत्यापन किया तो हमने रिकवरी निकाल दिया और सबको कहा कि आप लोग इसका भरपाई करें।
जी जी। हम्म।
अब उसी डेटा को देख करके लोग मारे लगा कि हम बहुत बड़ा कोई हथियार हाथ में लग गया है। अरे वो तो हम ही ने सत्यापन कराया है।
जी।
और आप माननीय डॉक्टर रमन सिंह जी, पूर्व मुख्यमंत्री जी ने क्वेश्चन लाया था और उनसे मेरा प्रश्न है कि आप अपने कार्यकाल में केवल दो बार सत्यापन कराया और दोनों बार में आपने कहाँ पर कितना शॉर्टेज आया उसको डिक्लेयर नहीं किया, और आपने केवल लोगों के सो मोटोर जो सेल्फ डिक्लेरेशन था उसको आपने मान लिया।
जी। जी। हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
हमने कंप्यूटराइज किया है और किसी के सेल्फ डिक्लेरेशन को नहीं माना, बल्कि
जी।
जो आवंटन दिया था उसको डिस्ट्रीब्यूशन दोनों को टेली किया और जो अंतर आया था उसको हमने रिकवरी के लिए निकाला। उसमें से बहुत लोगों का हमारे चिट्ठी जारी करने के बाद जमा हो गया है और जिन लोगों का जमा नहीं हुआ या उन लोग अपना डेटा पेश नहीं कर पाए, उनसे वसूली हो रही है। वसूली के लिए आ, सभी जिला कलेक्टरों को और एसडीएम्स को, ग्रामीण क्षेत्र में एसडीएम और शहरी क्षेत्र में कलेक्टर और जिला खाद्य अधिकारी यही इसको करते हैं और लगातार जारी है और किसी को भी एक पैसा छोड़ा नहीं जाएगा।
जी।
और हमने कई लोगों के खिलाफ एफआईआर भी कर दिया और कई लोग गिरफ्तार भी हो गए हैं।
जी। जी।
और सब अगर शासन ने कोई भी राशन या अन्य खाद्यान्न सामग्री लोगों के लिए दिया है तो लोगों तक अगर नहीं पहुंचेगा, कोई बीच में उसमें गड़बड़ी करेगा तो उनके खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई करेंगे। पहले भी कहा है, अभी भी कह रहा हूँ, आगे भी कह रहा हूँ, एक एक पैसा वसूलेंगे।
एक एक पैसा वसूली होगा। सर, आने वाले चुनावों में आपको क्या लगता है सबसे बड़ा मुद्दा क्या रहेगा? करप्शन, बीजेपी कह रही है लगातार करप्शन एक मुद्दा रहेगा, लेकिन फार्मर्स काफी ज्यादा मुझे अभी तक तो बहुत खुश नजर आ रहे हैं। आपके हिसाब से, आपके आकलन के हिसाब से सबसे बड़ा मुद्दा?
भारतीय जनता पार्टी दो मुँहा बात, दो मुँहा सांप के जैसे बात करती है।
हम्म। हम्म, हम्म।
ये आप, आप क्लियर बात करिए और अपने बात में अडिग रहिए।
हम्म।
जब आपने सेंट्रल से पैसा ही हमारा रोक दिया है तो भ्रष्टाचार कहाँ से?
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
आपने माइनिंग का पैसा रोक दिया, आपने जीएसटी का पैसा रोक दिया, आपने अन्य विकास के जो रेशियो थे सभी में आपने फिफ्टी फिफ्टी कर दिया। जबकि कांग्रेस की सरकार, जब यूपीए की सरकार थी तो केंद्र प्रवर्तित योजना में जो रेशियो रहता था पचासी प्रतिशत सेंट्रल देता था, कहीं में तो हंड्रेड परसेंट देता था।
हम्म।
इन्होंने व्यापारिक दिमाग लगा करके लोगों को दिक्कत में डाला है, फिफ्टी फिफ्टी उसका सेंट्रल का और इस, स्टेट का रेशियो कर दिया। विकास काम अगर बाधित हुए हैं, रेशियो अगर स्पीड कम हुआ है, विकास की रफ्तार अगर धीमी हुई है तो उसके लिए सेंट्रल जिम्मेदार है। और करप्शन कहाँ से, जब आपने पैसा ही रिलीज नहीं किया तो करप्शन कहाँ से आ गया?
हम्म, हम्म।
हाँ, आप दो तरह की बात करते हैं। एक बार और एक मुद्दे पे हमने देखा था कि इनके सेंट्रल के लीडर इधर बोलते हैं कि गौ हत्या बंद, गौ मांस मांस पे प्रतिबंध, और नॉर्थ ईस्ट में जा कर के बोलते हैं गौ मांस खाने में प्रतिबंध नहीं है, रोक नहीं है, ये
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
जा कर के नॉर्थ ईस्ट में भी बोलते हैं और गोवा में भी जाके बोलते हैं। तो ये ये दो तरह की दोगली बातें करना बंद करें पहले तो।
हम्म, हम्म,
आप अपने एक जबान पे अडिग रहिए। आप कहना क्या चाहते हैं? गौ हत्या बंद तो बंद, गौ मांस प्रतिबंध तो प्रतिबंध, चाहे नॉर्थ ईस्ट हो चाहे गोवा हो, आप एक तरह की बात करिए।
हम्म, हम्म।
और जहाँ जहाँ जाते हैं अलग अलग अपना स्टेटमेंट देते हैं, ठीक नहीं है, उसको सुधारिए आप।
जी बिल्कुल, बीजेपी दोगलापन कम करना चाहिए ऐसा आपका कहना है। सो बीजेपी ने एक और एक बात कही, ऑपोजिशन में है वो लगातार आरोप प्रत्यारोप लगाना उनका काम है, वो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने एक और एक आरोप लगाया था और वो था आपके बेटे आशीष भगत को लेकर। उन्होंने कहा कि हरपत में, कोरबा में 24 एकड़ की जो लैंड की परचेज हुई थी उस पर आपने बाद में क्लैरिफिकेशन दिया था कि सारी बेसलेस है, ये जितने भी आरोप है सारी बेसलेस है। लेकिन आज आपसे एक क्लैरिफिकेशन, क्योंकि मैं आपका पर्सनल इंटरव्यू कर रही हूँ तो मैं भी आपसे एक क्लैरिफिकेशन मांगूंगी कि सर ये जो मुद्दा उठा था इस पे आगे की जो चीजें हुई हैं क्या हुई, और आपने क्लैरिफिकेशन दिया था कि बेसलेस है, किस हब, किस एविडेंस पे आपने कहा था कि ये सर बेस?
देखिए, ट्राइबल ट्राइबल का ट्रांजेक्शन पे रोक नहीं है और अब नौकरी करने वाले वयस्क हैं, अपने आप में आ, फैसला लेने के लिए कुछ अगर करते हैं तो उसके लिए वो स्वतंत्र हैं।
हम्म। जी जी। हम्म, हम्म।
लेकिन जिस प्रकार से इसको हवा दिया गया, मैंने तुरंत उसको कहा कि अगर भारतीय जनता पार्टी और हमारे अन्य मित्रों को लगता है कि ये हम ज़मीन लेकर के गलत कर दिए, तो तत्काल उनको वापस होगा और हमने वापस करा दिया।
हम्म। जी।
दुखद पहलू है कि जिस दिन वापस करा रहे थे लोग उनको छुपा दिए थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
हमको पुलिस से उनको खोज खोजवाना पड़ा और उनको रजिस्ट्री करके उनको जैसा लिए थे वैसे उनको वापस कर दिया। अब लेकिन बाकी लोग जो रखे हैं उनका क्या है? बाकी लोग रखे हैं उनका क्या?
जी।
केवल अमरजीत भगत के ऊपर एक कंडीशन लागू होता है क्या?
जी।
बाकी लोगों के लिए भी अपना नैतिकता दिखाएं, बाकी लोग भी अपना बड़ा दिल दिखाएं, जो लोग भी लिए हैं लोग वापस करें।
हाँ, हाँ। तो किन की बात कर रहे हैं आप? नाम अगर लेना चाहें।
जो जि, जि, जिसने जिसने आरोप लगाया उन सभी लोगों का, जो लोग बहुत समाज के शुभचिंतक और बहुत विचारक दिख रहे थे उन लोगों के लिए है।
जी।
केवल हमारे लोग आरोप लगाया, हमने एक्सेप्ट किया, उनको वापस कर दिया।
जी।
आप भी कुछ करके दिखाइए, उदाहरण पेश करिए।
जी। सर, आप हमेशा से मीडिया फ्रेंडली रहे हैं, अभी भी मैंने काफ़ी सारे आपसे सवाल पूछे विदाउट प्रिपरेशन, आपने सारे जवाबों का विदाउट हिंज आपने बिल्कुल एक बहुत ही साधारण तरीके से आपने रिस्पॉन्स दिया। आप अपनी जबान के लिए ही फेमस भी रहे हैं सर, और आपने काफ़ी तीखे बयानबाजी भी की है, जैसे कि आपने अपने ही बीजेपी के ट्राइबल काउंटर पार्ट केदार कश्यप को एक बार ही आपने एक आपत्तिजनक वर्ड बोल दिया था, फिर आपने सरगुजा कलेक्टर को भी हीरोइन बोल दिया था, आपने कहा था कि वो अच्छी दिखती है और वो हीरोइन क्यों नहीं बनती, उनको हीरोइन की तरह काम करते हुए नहीं देखा था। तो आपको पछतावा है इस चीज़ पे कि ये चीज़ आपको नहीं बोलनी चाहिए थी, या आप अपनी जबान के लिए जितने पॉपुलर हैं कहीं ना कहीं आप उस चीज़ में थोड़े से पीछे भी रहे सर?
नहीं, देखिए, तारीफ तारीफ में तारीफ में कोई सीमा नहीं।
हाँ। जी।
अगर तारीफ हमने कर दिया तो अगर किसी कोई असहज महसूस कर रहा है तो उसके लिए तो हमेशा एक्सक्यूज है।
जी। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
बट बट हमारे तरफ से हमारे जो दृष्टिकोण है, आ, हमारा जो आ, उसमें आ, बोलने का जो थीम्स है, उसमें कहीं कोई उसका नेगेटिविटी नहीं है।
जी। हाँ, हाँ।
हमने उसको आ, कई बार वो क्या है कि उसको तारीफ में उसको आ, आ, बात करते करते तो ज़्यादा अगर उनको होगा तो कोई असहज महसूस करे।
जी।
अगर हीरो कोई हीरो बोले, कोई हीरोइन बोले तो अंदर से तो आदमी खुश होता है कि क्या।
जी।
अभी अभी मैंने अपने आप से कहा कि जो पॉजिटिव हीरो हमेशा पॉजिटिव और लीड रोल में रहता है, और इसके विपरीत जो आ, जो खलनायक जिसको क्या बोलेंगे दूसरा विलन, विलन हमेशा नेगेटिव रोल में रहता है।
जी। जी, जी, जी। विलन। जी। जी, जी, जी।
तो अगर किसी को आप पॉजिटिव रोल में अगर हीरो या हीरोइन कहते हैं तो उसमें उसमें गलत कुछ नहीं है। और हम तो आ, किसी को भी प्रोत्साहित करने के लिए अगर हम कहते हैं, मुझे कोई कहे तो मैं तो मिठाई खिलाऊं।
जी। सर, उस पर लेकिन आप पे एफआईआर भी दर्ज हुई थी, मामला आगे बढ़ गया था।
मैं बोला ना कि कई लोग आ, उस चीज़ को आ, गलत उसमें ले लेते हैं या उसको कुछ लोग भड़काने का काम करते हैं कि आपने ऐसा कह दिया।
जी। जी।
हमारे बोलने का संदर्भ ऐसा नहीं है, हम तो सबका सम्मान करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और कोई अच्छा कपड़ा पहने, कोई अच्छा ड्रेसअप करके आए, अच्छा श्रृंगार करे, और श्रृंगार तारीफ के बिना अधूरी है, है ना।
जी। जी।
तो और एक कहावत है कि जब आ, कहावत है कि सैया भय आंधर तो श्रृंगार काहेगा।
जी, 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 जी।
श्रृंगार इसीलिए करते हैं कि तारीफ करे।
जी। तो आपने इसलिए तारीफ की थी।
हमने तारीफ लिया और कोई अगर अन्यथा ले ले तो उसके लिए एक्सक्यूज तो मैंने पहले कह दिया है कि अगर आ, किसी को भी, अब आप हो हम हो, कोई हम किसी का तारीफ की कोई असहज महसूस करे तो एक्सक्यूज हमेशा है।
जी, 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 बिल्कुल। जी। एक्सक्यूज हमेशा है, जी बिल्कुल।
हाँ,
सर, ये आखिरी सवाल क्योंकि टाइम की कमी भी है, आप कल्चरल मिनिस्टर हैं और छत्तीसगढ़ को बने तेईस साल हो गए सर, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कांग्रेस के आने के बाद कि छत्तीसगढ़ को अपनी छत्तीसगढ़ी आइडेंटिटी महसूस हुई और वो दिया गया और वो कांग्रेस को कंप्लीट फुल मार्क्स और फुल क्रेडिट जाता है इस चीज का। आपने और भूपेश बघेल जी ने मिलकर ये साबित किया कि छत्तीसगढ़ी आइडेंटिटी क्या होती है। एक नेशनल रेडार पे आप लोगों ने छत्तीसगढ़ियावाद को बहुत ज्यादा आगे बढ़ाया। आपको लगता है इसी छत्तीसगढ़वाद पे इस बार वोटिंग होगी और आप लोगों को कंप्लीट सपोर्ट मिलेगा?
छत्तीसगढ़िया भाव आपकी गरिमा, आपके गौरव को बढ़ाता है।
हम्म। हम्म, हम्म।
केवल छत्तीसगढ़ का नहीं, जो जिस प्रदेश का रहता है उसका प्रदेश से उसकी, आ, उसका लगाव, वहाँ की संस्कृति से उसका लगाव, वहाँ की मिट्टी से प्रेम तो रहता ही है।
हम्म। हम्म।
कोई गर्व करता है, कोई उसको इजहार नहीं कर पाता है। और ये सब किसी चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए उसमें नैतिक साहस होना चाहिए कि अगर कोई अपने माता-पिता के ऊपर गर्व ना करे, कोई अपनी संस्कृति के ऊपर गर्व ना करे, कोई अपने प्रदेश की गौरवशाली परंपरा पे अगर गर्व ना करे, तो मैं सोचता हूँ कि उसका जीवन बेकार है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने ये करने का नैतिक साहस किया है कि जान, वो ये जानते हुए कि इसका क्रिटिसाइज भी होगा, जो गैर छत्तीस छत्तीसगढ़िया वाद के लोग हैं वो लोग को ये, ये नागवार गुजरेगा,
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
ये जानते हुए कि सिक्का के दो पहलू होते हैं।
हम्म।
आप अगर कुछ कर रहे हैं तो उसका अगर कहीं पर पॉजिटिव है तो कहीं पर भी नेगेटिविटी भी है, लेकिन बिना उसके चिंता किए, बिना लॉस एंड प्रॉफिट का चिंता किए, अगर वो इस चीज़ को आगे बढ़ा रहे हैं, अपनी संस्कृति को, अपने यहाँ के तीज त्यौहार, अपने धरोहर जिसको हम गर्व कर सके, उसको देश और दुनिया के सामने अगर स्थापित करने का काम कर रहे हैं, उसको इंट्रोड्यूस करके नई ऊंचाई तक ले जाने का काम कर रहे हैं, मैं सोचता हूँ कि बहुत पॉजिटिव वर्क है।
हाँ, करेक्ट।
और ये कोई नैतिक रूप से बहुत मजबूत व्यक्ति है जिसका साहस हो वही कर सकता है।
जी।
किसी चीज़ को एक्सेप्ट करना ये बहुत बड़ी बात होती है।
जी। सर, इसी, इसी क्रम में एक आखिरी, पक्का आखिरी सवाल, हमारे पीछे श्री राम जी भी हैं और सीता मैया भी है। बीजेपी ने श्री राम जी को अयोध्या में विस्थापित करने का काम कर रहे हैं, लेकिन छत्तीसगढ़ में कुल ऐसे 61 साइट्स है जिसको आइडेंटिफाई करने का काम कांग्रेस ने किया। 15 साल बीजेपी सत्ता पर काबिज रही, लेकिन श्री राम जी को लेकर कभी कोई ऐसा राम वन गमन पथ सर्किट बनाने की पहल बीजेपी ने कभी नहीं की और ये चीज कांग्रेस कर दिखाया, कांग्रेस ने कर दिखाया। तो सर, आपको लगता है कि वा-, राम वन गमन पथ सर्किट के काम पूरा हो जाने के बाद क्या पार्ट 2 भी आएगा, एक वर्जन 2 भी आएगा जिसमें और भी लोकेशंस को आइडेंटिफाई किया जाएगा और इसी सर्किट को वर्जन 2.0, राम वन गमन 2.0 बनाया जाएगा और भी लोकेशंस को जोड़ा जाएगा? क्या इस क्रम में भी, अ, बातें हो रही हैं, काम चल रहा है?
देखिए, भगवान राम का संबंध छत्तीसगढ़ की संस्कृति से और यहाँ की मिट्टी से
जी।
बहुत पुराना संबंध है और भावनात्मक संबंध भी है और धार्मिक संबंध भी है। अभी तक वो पक्ष उभर के सामने नहीं आया था। इसकी इतिहास जो है, लोग जो जानकार लोग हैं वो लो, लोगों ने लिखा है, महाकौशल के बारे में लिखा है, दंडकारण्य के बारे में लिखा है और भगवान राम के वन आगमन के बारे में भी लिखा है। लेकिन कभी उस जगह को या उस स्थान को उन्होंने स्थापित करने का काम, उसको पहचानने का काम, उसको आगे बढ़ाने का काम नहीं किया।
हम्म, हम्म।
हो सकता है कि आदिकाल से इसमें प्रयास ना हुआ हो, लेकिन अभी तो इसमें प्रयास हो रहा है और प्रभु की ऐसा इच्छा रहती है कि जब जो काम जिससे कराना रहता है उसी से कराते हैं और उनके इच्छा के बिना, बिना हरि की इच्छा के बिना तो कुछ होता नहीं।
जी। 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 जी।
और भगवान राम का जो भावनात्मक संबंध कि यहाँ का वो भांजा है, माता कौशल्या का मैका है,
जी।
और हम आप देखे होंगे कि स्कूल जब पढ़ते समय बाल्यकाल में भी जब घर में डांट पड़ती थी या कुछ करते तो किसके यहाँ जाते थे? नानी के यहाँ जाते थे, मामा के यहाँ जाते थे।
जी, जी, जी। जी, जी।
तो और जब भगवान राम भी आ, उनको वनवास हुआ तो कहाँ आए? ननिहाल आए।
ननिहाल है। जी।
और तो ननिहाल का प्रेम, ननिहाल का लगाव, ननिहाल का तो दुलारा होते हैं।
जी।
तो उस पथ राम वन पथ गमन का विकास करना, उसको आगे बढ़ाना, ये छत्तीसगढ़ सरकार ने उसमें काम करना शुरू किया है। माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी का ये जो कॉन्सेप्ट है, ये छत्तीसगढ़ को एक नए स्वरूप में सबके सामने लाया है और बहुत ऊंचाई इसको मिल रहा है पूरे देश और दुनिया में। आने वाले समय में जो आप बोल रहे हैं उसके साथ साथ जो सर्किट के साथ साइड और जो सर्किट है उस पर भी होगा, तो निश्चित तौर पे ये जब पहले फेज में जो हम लोगों ने
जी।
लगभग सत्तर पचहत्तर जगह को जो आइडेंटिफाई किया है, भरतपुर के हरचौका से लेकर के शिवरी नारायण और रामाराम कोंटा तक, तो उन सभी स्थानों को विकसित करना, जो सैलानी आएंगे अन्य प्रदेशों से, देशों से, उनके लिए रुकने का व्यवस्था करना, उनके लिए अच्छे साइट प्रोवाइड करना, तो ये सब काम चल रहा है और ये काम कोई एक दो दिन में होने वाला नहीं, ये तो अब शुरू हो गया है तो आगे बढ़ेगा।
जी जी जी। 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 तो सर, राम वन गमन 2.0 आएगा और भी साइट्स को आइडेंटिफाई किया जाएगा।
देखिए, मैंने कहा ना कि अभी तो पचहत्तर जगह को आइडेंटिफाई किया हुआ है, जब ये विकसित हो जाएगा तो निश्चित तौर पे आगे और भी इसके स्वरूप आएंगे, और भी वर्जन आएंगे, तो आप इंतज़ार करिए।
जी। जी। बिल्कुल। सबसे बड़ी ब्रेकिंग हम आपको दे रहे हैं कि राम वन गमन पथ टू आ सकता है कांग्रेस सत्ता पर वापस काबिज होती है तो। ये कहना है कल्चरल मिनिस्टर अमरजीत भगत का, और हमारे साथ वो जुड़े रहे। बहुत अच्छी शानदार चर्चा हुई और उनके मीडिया फ्रेंडली होने का हमने पूरा फायदा उठाया। तीखे सवाल के साथ साथ सारे अच्छे सवाल पे भी उन्होंने बहुत अच्छे से शांतिपूर्वक हमें जवाब दिया। हमारे साथ बने रहिए chhattisgarh tak पे। अभी के लिए मैं विदा चाहती हूं अपने वीडियो जर्नलिस्ट राघवेंद्र पांडे के साथ। मैं सुमी राजप्पन विदा लेते हुए नमस्कार, जय जोहार।